एब्रीवन वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल अन्बॉक्सिंग पिटारा तो मैं आज आप सभी के लिए दुबारा से बहुत ही अच्छा रिव्यू शेर करने चाह रही हूँ और मैं सिंपली बताऊं तो पहले आप सभी एक रीकैप देख सकते हैं क्या क्या चीज़े आपको इस वीडियो में दिखाने वाली हूँ तो देख सकते हैं आप मैंने यहाप पे कितनी अच्छी अच्छी ज्वैलरी आप सभी को दिखाई है और यह मैंने कहां से परचीज किया सभी अब हम डिसकस करेंगे तो चलिए देखते हैं तो आप सभी जैसा कि पहले देखी चुके हैं कि मैंने इतने प्यारी प्यारी ज्वैलरी आपको पहले दिखा दी हैं तो हाँ मैं आज आप सभी के लिए यह रिव्यू लिकर आई हूँ ज्वैलरी का ऑक्सिडाइज इयरिंग्स का प्लस में जितनी मीरे पास थी और जो भी मैंने मंगाया हुआ तो मैं सभी दिखा रही हूँ तो यह प्राइस भी देख सकते हैं यहाँ पे यह जो मैंने मंगाया है सेट यह मुझे 90 रूपीज का मिला है आप सभी देख सकते हैं कि कितना ज़दा प्यारा है बस इसमें एक छोटी सी कमी थी वो क्या थी कि जब मैंने इसको खरीदा था तो ये बिलकुल ठीक था लेकिन एक earring में क्या हुआ उपर का ये जो लोक होता है वो थोड़ा सा तूट गया था तो मैंने थोड़ी से तिगडम लगाई और क्या किया मैंने जो पीछे के फ्लास्टिक वाले होते हैं लगाने के वो लगा लिया उसके बाद आप देख सकते हैं कि ये जो चोकर सेट है वो कितना जादा प्यारा लग रहा है और मैंने ये सारी की सारी अपनी ऑक्सिडाइस ड्योलरी कहां से मंगाई है मैंने मंगाई हैं मीशो से और हाँ आप सब भी देख रहे हैं इसमें हमें ये चोकर मिल रहा है और दो इयरिंग्स मिल रहे हैं और इसका सेट मुझे 90 रुपीज का परचेज मैंने किया था मीशो से तो आप सब भी चाके जरूर चेक कीज़ेगा बहुत प्यारा है और हम किसे भी चीज पर पहन सकते हैं जैसे कि मैंने सारी पर वियर किया था तो आप सब भी देख सकते हैं कितना ज़्यादा ब्यूटिफुल लग रहा है देख सकते हैं इसके इरिंग्स जो हैं वो कुछ ऐसे दिखते हैं जो पिक है उससे आपको दिखाने कोशिश किया ताकि आपको क्लियर हो जाए उसके बाद जो सेकिंड है वो मेरे पास है चोटी-चोटी से कितने प्यारे से जो सरकल शेप में है और मुझे चोटी-चोटी जो इरिंग्स होते हैं बहुत ज़्यादा पसंद है क्यों पसंद है क्योंकि हम इसे घर में पहन सकते हैं ठीक है और काम नहीं दुखते सबसे अच्छी बात और सस्ते मिलते हैं दस रूपे में मिल गया मुझे ये आप देख सकते हैं कितना प्यारा है ये है gold में oxidized earring याने की पहले मैंने silver में दिखाये थे अभी मेरे पास gold में भी था तो आप सभी देख सकते हैं gold में है ये पूरा का पूरा और आप सभी को अभी और अच्छे से देखने को मिलेगा देख सकते हैं इस पर कितना अच्छा work हो रखा है उपर एक mirror लगा हुआ है circle की shape में और नीचे आपको जुम की type जो feeling है ना वो देता है जब हम इसको पहनते हैं तो थोड़ा सा इसमें नीचे जस्ट ये घुंगरू की shape में लगा हुआ है लेकिन इसमें से अवाज नहीं आती है तो irritate नहीं होता है सबसे अच्छी बात ये दूर से दिखने में इतना प्यारा लगता है और only and only 50 rupees का मुझे मिला था मीशो से तो आप सब भी देख सकते हैं कितना प्यारा है उसके बाद next जो है वो मैंने ring वाली जो अपने earrings होते हैं मंगाये थे मीशो से ही और ये भी मुझे बहुत ही सस्ते मिले तो कैस करो कितने के मिले होंगे मुझे ये मिले है 20 rupees के मीशो से तो इसका लोग बहुत अच्छा है और इसका size बहुत big है मतलब कि छोटू नहीं है ठीक है उसके बाद next जो है ये मुझे उपर के तरफ more बना हुआ है ठीक है चोटा सा और इसके नीचे जुमकी है यानि के छोटी से जुमकी है और उपर जो है more है तो ये भी मुझे बहुत अच्छा लगता है ये हम simply किसी कुर्टी पर फैन सकते हैं इससे कि हमारी कुर्टी जो है वो बहुत अच्छी लगेगी simple कुर्टी हो plain कुर्टी हो बहुत अच्छा लगेगा लुक बहुत अच्छा आएगा तो ये भी मुझे कितने में मिला है अभी मैं आपको प्राइस बताने वाली हूँ तो देख सकते हैं आप कितना प्यारा लग रहा है और जुम की इस तरीके से जब हिलती है तो मुझे बहुत अच्छी लगती है अगर आपको ये सभी जो ज्वैल्री है वो अच्छी लगी हो तो आप मुझे कमेंट वोक्स में करके बता सकते हैं और आपकी नाइस वन याने की फेवरेट वन आपकी कौन सी रही इन सभी में से वो भी आप मुझे फटा फटा से कमेंट वोक्स में करके तो आप सब देख सकते हैं कि इसका लुक बहुत प्यारा आ रहा है इसके उपर चुटे चुटे स्टोन्स है और साइड में ये देख सकते हैं फ्लार बना हुआ है जो उसके पंक होते है न मोर के उस तरह से है तो I think आपको ये भी काफी पसंद आएगा और इसका प्राइस है 30 रुपीज तो देख सकते हैं इतना सस्ता और इतना प्यारा लुक दे रहा है और इसके पिक ये रही उसके बाद next है ये सबसे last वाला और ये मुझे बहुत अच्छा लगाता इसमें देख सकते हैं कितना अच शल्ल की शेप ने हैं और सबसे अच्छी चीज ये हो ति किने लोक करने की जारूर किया सिंपली हम इसे वियर कर सकते हैं तो आप सब ही देख रहे हैं कि तो यह थोड़ा सा ब्लकिश में ऑकसिडाइज है यानि की इक होते है सिल्वल में गॉल्ड में और एक होता है पहन सकते हैं अगर हम simple कोई सारी पहन रही है you know plane सारी तो उस पे पहनेंगे तो अच्छा लगीगा ठीक है और पियो काफी सारे हम पहन सकते हैं कूरती पहन सकते हैं जो maxi type कूरती होती है उस पे पहन सकते हैं तो बहुत अच्छा लुकाता है तो I think आप सभी को यह सारी की सार एरिंग्स बहुत अच्छी लगी होंगी और यह सारे के सारे मैंने 240 से मीशो से पर्चेस किया यानि कि वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज